नमस्ते, मेरा नाम शशी है आज मैं फिर से हाजिर हूँ एक मज़ेदार कहानी के साथ आज की कहानी का नाम है अनोखा घोसला इस कहानी को लिखा है कविता सिंग्ड और इस कहानी का चित्र बनाया है पार्थोसीन गुपताने थंड आने वाली इसलिए चिणिया घोसला बना रही है वह तिनका तिनका लाती और उनको ठीक से जमाती बड़ी महनत से घोसला बना सुन्दर वा नरम घोसला वह बहुत खुश है सोच रही है कि ठंड में आराम से रहेगी सोचते सोचते उसे नींद आगे तबी लगा उसका घोसला हिल रहा है सोचा शायद हवा से हिल रहा होगा लेकिन फिर जोर जोर से हिलने लगा वो जट पट उड़ी उड़ते ही घोसला गिर गया उसने देखा एक हाथी पेड से पीट खुजा रहा हाथी को खुब बुरा भला कहा उसने एक नई जगा ढोटी जहां हाथी ना आ सके फिर से घोसला बनाना शुरू किया जल्द ही नया घोसला बन गया और वह फिर आराम से लेट गए तभी उसे बड़ी बड़ी आँखे दिखाए थी वह घबरहाट में जट से उड़ी वे आँखें एक आदमी की थी उसने घोसला ठेक दिया फिर पुताई करने लगा चिडिया ने आदमी को भी पुरा भलाका और दुखी मन से उड़ चली वह उड़ती जा रही थी तभी उसे एक गुबारा दिखा फिर दूसरा नीचे देखा तो बहुत सारे गुबारे गुबारों को देखकर वह खुश हुई उसे एक तरकीब सुजी उसने फिर से घोसला बनाया एक अनोखा घोसला जहां कोई उसे परेशान ना करे तो बच्चों कैसी लगी आपको कहानी अच्छी थी ना तो चलो अब इस कहानी पर थोड़ी बात चित करते हैं क्या आपने चिडिया का घोसला देखा है अच्छा यकीन है आप सबने चिडिया का घोसला देखा हूँ तो सोचो चिडिया घोसला क्यों बना रही और इस कहानी में चिडिया ने अपना अनोखा घोसला कैसे बनाया सोचो सोचो तो बच्चो बस इतनी सिथी घोसले की कहान उमीद है आपको बहुत अच्छी लगी हो हम फिर हाजिर होंगे एक ऐसे ही मज़दार कहानी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद